पर ये उम्मीद लगाकर चल रहे हैं। इसके अलावा Piramal Ent कल यहाँ पर डीमर्जर अनाउंस हुआ, उसके बाद सीएलएसए की तरफ से रिपोर्ट आई है, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है, दो हज़ार नौ सौ साठ रुपए के लक्ष्य के लिए। टाइटन पर जो क्वार्टरली अपडेट्स आए थे उसके बाद कल हमने देखा था कि कुछ सेट ऑफ ब्रोकरेजेस ने रिपोर्ट निकाली थी। आज सिटी ने जो है रेटिंग को अपग्रेड कर दिया, अब ये खरीदारी की राय दे रहे हैं और लक्ष्य हालांकि ज्यादा बड़ा नहीं दिया, दो हज़ार चार सौ नब्बे रुपए का लक्ष्य दिया है, दो हज़ार तीन सौ पचहत्तर की जो है कल की क्लोजिंग है। लेकिन ये मान रहे कि जो ज्वेलरी सेगमेंट में ग्रोथ के आंकड़े कंपनी ने रिपोर्ट किए उनके अनुमान से और उम्मीद से दोनों लिहाज से देखें तो काफी बेहतर देखने को मिले। M&M यहाँ पर नोमेरा की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, एक हजार छियासी रुपए का लक्ष्य दिया, आठ सौ अठहत्तर की जो है कल की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि एक्सयूवी सेवन हंड्रेड का जो लॉन्च हुआ है इससे काफी बढ़िया वॉल्यूम रिकवरी आपको देखने को मिलेगी। कल हमने आपको वैसे बताया भी था कि केवल सत्तावन मिनट में पच्चीस हजार बुकिंग जो है एक्सयूवी सेवन डबल ओ की देखने को मिली थी, तो यहाँ से जो है एक बढ़िया रिकवरी एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। Macrotech Developers जेफरीज की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और लक्ष्य बढ़ा है, एक हजार अड़सठ रुपए से बढ़ाकर बारह सौ बीस रुपए कर दिया है। और ये मान रहे कि जो इनके क्यू टू के अपडेट्स आए हैं इसमें तिमाही दर तिमाही आप देखें तो करीब करीब दुगने की ग्रोथ देखने को मिली है, जिसके चलते Stock पर ये बुलिश है। अंत में लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज पर नजर रखिएगा क्योंकि नोमेरा की तरफ से बढ़िया रिपोर्ट आई है जहां पर SBI Life Stock को सबसे ज्यादा पसंद कर रहे हैं, सोलह सौ पचास रुपए का लक्ष्य दिया है।